आपको अपने जीवन में इन दो वाक्यों का प्रयोग भूल कर भी नहीं करना चाहिए। अगर आप ऐसा लगातार कर रहे हैं, बार बार कर रहे हैं, तो आप अपने जीवन में खुद ही दुखों को, कठिनाइयों को, तकलीफ़ों को इनवाइट कर रहे हैं। आप अपनी किस्मत पे खुद ही ग्रहण लगा रहे हैं अगर आप इन दो वाक्यों को प्रयोग बार बार करते हैं, इन शब्दों का प्रयोग बार बार करते हैं। तो पहला शब्द या पहला वाक्य क्या है? मेरे साथ जो भी हो रहा है उसके जिम्मेदार ईश्वर है, भगवान है, अल्लाह है, गॉड है। जो मेरे साथ गलत हो रहा है, मेरे दुखों का कारण ईश्वर है। जब आप ऐसे बोलते हैं या बोलते हैं मेरी तो किस्मत ही खराब है, किस ईश्वर ने लिखी है मेरी किस्मत, मेरे भाग्य फूट गए। जब आप ब्लेम करते हैं किसी भी ईश्वर को, किसी इंसान को, तो आप अपने लिए दुख खुद ही बढ़ा रहे हैं। अगर आप ऐसा लगातार करेंगे तो आपके जीवन के दुख कभी ख़त्म नहीं होने वाले हैं। दूसरा वाक्य है वाई। जब आप क्वेश्चन करते हैं ऐसा क्यों हो रहा है, किस लिए हो रहा है, तो जब आप क्वेश्चन करते हैं, सो दो वाक्य हमारे क्या हो गए, डोंट ब्लेम, डोंट क्वेश्चन। अब इसके पीछे का आप कारण भी समझ लीजिए, मैं ऐसा क्यों बोल रही हूँ। हम सभी के साथ जितने भी यहाँ पे ह्यूमंस हैं, जितने भी जीव हैं, जितने भी प्राणी हैं इस धरती पे, वो सभी अपने Karmic बैगेज की वजह से जो भी उनके साथ हो रहा है वो उनके Karmic बैगेज की वजह से हो रहा है। हम सभी की बहुत सारी लाइफ इस अर्थ पे हुई हैं, कई हमारी पास्ट लाइफ हम देख चुके हैं और हर लाइफ में हमारे पास एक Karmic बैगेज हो जाता है, एक बोझा हो जाता है कर्मों का, अच्छे और बुरे कर्मों का। अच्छे कर्मों का भी बैगेज होता है और बुरे कर्मों का भी बैगेज होता है, दोनों का बोझा हम लेके चल रहे होते हैं। अब देखिए, क्योंकि हमारे साथ जो भी हो रहा है वो ईश्वर हमारे साथ नहीं कर रहे हैं, उसके जिम्मेदार हम स्वयं हैं। आपने ही किसी ना किसी को दुख दिया है, तकलीफ दी है, पता नहीं कितना कष्ट दिया है, ठीक है, और इसी के कारण आज आपके साथ ये सब हो रहा है। तो इसके बजाय आपको इन दो सेंटेंस के बजाय आपको हर सिचुएशन में बोलना चाहिए, yes I am responsible for everything. मेरे साथ जो भी हो रहा है, जो भी पेन है, जो भी दुख है, जो भी मनी का फ्लो नहीं हो रहा है, कोई भी रीज़न है, हर चीज़ के लिए I am responsible for everything, please forgive me, I am responsible for everything. इस तरीके से आपको हर रात को बोलना चाहिए, yes I am responsible for everything, please forgive me. जब आप ऐसा बोलना शुरू करेंगे ना, तो आपको ईश्वर मार्गदर्शन करेंगे, ईश्वर आपकी सहायता करेंगे इस Karmic बैगेज को उतारने के लिए। देखिए, हम सभी को, आपको, मुझे, हर हर किसी को अपना बैगेज खुद ही उतारना है, अपना जो ये बोझ है कर्मों का, ये खुद ही उतारना है, खुद ही क्लीन करना है। लेकिन जब आप ऐसा बोलते हैं कि मैं रिस्पॉन्सिबल हूँ, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए, तब ईश्वर आपकी सहायता करना शुरू करते हैं। वो आपको मार्ग दिखाते हैं कि किस तरीके से इस लाइफ में आप अपना Karmic बैगेज पूरी तरीके से क्लीन कर सकें।
लेकिन जब आप ऐसे बोलते हो कि आपने ऐसा किया है, उन पे क्वेश्चन करते हो, सवाल उठाते हो, तो क्या होता है, आपने अपनी पास्ट लाइफ में किसी और को हर्ट किया है, तकलीफ दी है। और ये जो ईश्वर है, यूनिवर्स है, उसके लिए उसकी सभी संतान एक समान है। जितने भी जीव हैं वो ईश्वर की ही संतान है। तो एक संतान दूसरी संतान को जब चोट पहुंचाता है तो वो दुख होता है ईश्वर को, और वो दुख आपने ईश्वर को दिया है किसी को दुख पहुंचा के। और जब इस वक्त आप उनसे क्वेश्चन कर रहे हो ना, तो आप उनके जख्मों पे नमक डाल रहे हो। ऐसा करने से उनको और ज़्यादा तकलीफ होती है कि आप अभी भी उस चीज़ को रियलाइज़ नहीं कर रहे हो, ऊपर से ईश्वर पे ही डाउट कर रहे हो। उन्होंने तो आपको एक न्यू लाइफ दी है, न्यू चांस दिया है अपनी गलती सुधारने के लिए, लेकिन फिर भी आप उन पे डाउट कर रहे हो। तो आज के बाद कभी भी आपको डोंट डाउट, डोंट ब्लेम, किसी और को ब्लेम नहीं करना, खुद को नहीं करना, ईश्वर को नहीं करना। बस बोलना है yes I am responsible for everything, please forgive me. इस तरीके से आपको बोलना है और ये समझना है जो हो रहा है वो आपके ही।